हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं fariyali aloo, जो कि आप फास्ट में खा सकते हैं और नॉर्मली भी आप बना सकते हैं। उसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए हरा धनिया, कड़ी पत्ता, चार मीडियम साइज़ के आलू हमने लिए हैं। यहाँ पे हमने एक बाउल में पानी लिया हुआ है, काली मिर्च पाउडर और हरियाली नमक। हम आलू को सबसे पहले पानी में छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। पानी में हम काट रहे हैं क्योंकि आलू काले ना हो। और पानी में कट करने हो जाने के बाद हम पानी से अच्छे को दो तीन बार आलू को अच्छे से धो लेना है, यह एकदम वाइट हो जाएँगे। Then फिर इसको एक सूखे कपड़े में, कॉटन के कपड़े में आप निकाल लीजिए ताकि पानी सोख ले, एकदम साफ हो जाए आलू। जैसे ही आलू ड्राई होते हैं, देख कढ़ाई में तेल गरम करके हमको उसमें डाल देना है। तेल अच्छा गरम है, आप इसको हल्के हल्के हिलाते रहें। हमारे आलू बहुत जल्दी सुनहरे ब्राउन हो जाएँगे। हमको बहुत ज़्यादा रेड नहीं करना है, अगर ज़्यादा रेड हो जाते हैं तो इसका स्वाद थोड़ा कड़वा हो जाता है। Then हम इसमें ऐड करेंगे नमक, फिर हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च पाउडर, जो कि एकदम बारीक होना चाहिए। और इसके बाद हमने जो छोटे-छोटे टुकड़ों में जो हरा धनिया काट के रखा था, हम उसको ऊपर से डालेंगे ताकि यह थोड़ा अच्छा दिखे। इन बहुत अच्छे से इसको हिला के मिक्स कर दीजिए ताकि नमक सारे आलू पे लग जाए। दोस्तों इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें, यह बहुत ज़्यादा ही स्वादिष्ट होता है और आप इसको फास्ट में खा सकते हैं, बहुत आसानी से बना सकते हैं।